Hello everyone, good evening to you all. मैं हूं ससी आजसर्मा और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube चैनल आज जे लगें. दोस्तो इस वडियो में देखेंगे class 10th trigonometry का एक और important question. तो चलिए देखते हैं वह question है क्या? आईए. If sin A is equal to cos A, then find the value of 210 square A plus sin square A minus 1 की value हमें क्या करनी है? तो चलिए देखते हैं इसका value हम कैसे fine करेंगे? आईए. यहाँ पर आप देखेंगे here, given है हमारे पास क्या? तो sin A is equal to cos A है. sin A is equal to cos A. आप एक बात बताएए, यहाँ पर पहले से sin A है. sin A पहले से है. इसको हम इधर लाते हैं, तो यह 1 के साथ तो multiply है. तो यहाँ पर 1 के साथ multiply है, तो इस side में लाएए, तो divide में हो जाएगा. तो अब क्या लिखेंगे sin A by cos A is equal to क्या? 1. अब आप हमें बताएए, आपके पास एक identity है. sin A by cos A is equal to होता क्या है? तो tan A is equal to क्या? 1. अब आप हमें बताएए, tan theta में कितने degree की value 1 होती है? आप लिख सकते हैं यहाँ, tan A is equal to tan 45, 45 degree की value क्या होती है? 1 होती है. तो अब एक बात बताएए, यहाँ भी tan, यहाँ भी tan, तो A is equal to कितना? तो A का value जो हमारा हुआ, वह हुआ 45 degree है. अब हमें क्या करना है? आप यहाँ देखिए. Now, हमें value निकाल नहीं है, किसकी? 210 square A plus sin square A minus 1. अब देखिए, 210 square A की जगा पर आप क्या लिखेंगे? तो A की जगा पर आपको 45 लिखना है, 45 degree plus sin square A की जगा पर 45 degree minus 1. ओके? चलिए. आप बताएए, यहाँ तो 2 पहले से हैं, और 1045 का value कितना होता है? तो 1 होता है, तो 1045 का 1 लिखेंगे और 1 का क्या square? प्लस sin 45 है, sin 45 का value 1 by root 2 और इसका क्या square है? तो square लिखेंगे, minus क्या 1. अब एक बात पताएए, यह 1 का square कितना होगा जगा जगा जगा? 1 होगा ना, तो 2 into 1 करेंगे तो कितना? 2 plus 1 का square 1 by root 2 का square कितना? तो root 2 का square 2 हो गया, तो root 2 को 2 times क्या कर देंगे? multiply कर देंगे, तो यह हो मिलेगा root 4, और root 4 का value कितना? 2, तो वही भूग गया 2, और पहले से है, minus 1. अब चलिए, 2 by 1 लिख देते हैं, और 1 by 1 लिख देते हैं. अब बताएए, 1, 2, 1 का LCM लेंगे, तो कितना होगा? 2 होगा, 1 से divide देंगे 2 में, तो आएगा 2, 2 का multiply करेंगे 2 में, 2 तूजा 4, plus 2 से divide करेंगे, 2 को 1 आएगा, 1 से multiply करेंगे, तो 1, minus 1 से divide करेंगे 2 में, 2 मिलेगा, 2 में 1 का multiply करेंगे, तो कितना? 2. अब बताएए हमें, यह दोनों plus में हैं, 4 और 1, 5, minus क्या 2 by 2. अब देखिए, 5 minus 2 करेंगे, तो 3 by क्या 2, that is your answer. Is that clear? मुझे उमीद है, यह question आपको बेहतर तरीके से समझ आया हुआ, तो इस वडियो में बस अतना ही, मिलते हैं next वडियो में, तब तक के लिए बाई, have a nice day, thank you.